मैं साधन दास हाथ जोड़ के अर्ज करता हूँ। page no 44 होकर मरते हैं, परंतु इन बनियों ने रावण की तरह से संसार के लोगों की मौत को काबू में कर लिया है। लेकिन पहले ज़माने में बाप से पहले बेटा नहीं मरता था और अब बाप से पहले बेटा मर जाता है। सो अब और पहले क्या मालिक और था जो अब ऐसा हो जाता है, और पहले ऐसा नहीं होता था, परंतु मालिक तो वो का वही है। सो ऐसे ऐसे पाप तो इन बनियों ने जाहिर चलाए हैं, जिसको तमाम जहान के लोग अपनी आँखों से देख रहे हैं। और अगले ज़माने के लोग तो ऐसे सती हुए हैं कि वो सिवाय नेकी के दूसरी बात भी नहीं जानते थे, जिनकी तारीफ़ ये है कि वो जन्म से ही मालिक की भक्ति करते थे, जिससे वो शख्स देवता स्वरूपी कहलाए हैं। परंतु इस ज़माने के लोग उन देवता स्वरूपियों के नाम से <clears throat> उनकी समाधियों के ऊपर बकरा वगैरह चढ़ाते हैं। ऐसे ऐसे पाप तो अगले अगले लोगों का नाम ही डुबोते हैं। सो ये पाप नहीं करना चाहिए। अगर से उन्हों की समाधियों को मानो तो धर्म है, सो धर्म पुण्य करो, या उनके नाम का मीठा भोजन खिलाओ, या अपने बाल बच्चों को खिलाओ। इसी तरह से अगर तुम्हारे कुल में कोई भक्त लोग हुआ हो तो तुम लोग उनके नाम से धर्म पुण्य करो, या ब्राह्मण साधु वगैरह को खिलाओ, या अपने घर के बच्चों को भक्तों के नाम से खिलाओ, और जानवरों को मत सताओ, क्योंकि इन बनियों ने तुम्हारी अक्कल को अपने राक्षसी पाप से खराब कर दी है। इसे तुम लोग पाप करते हो कि जो भक्तों के नाम से जानवरों को मारते हो, जिससे दुनिया की अक्कल दिन रात खराब होती जाती है। मगर इन बनियों ने अपना मतलब समझकर ये राक्षसी पाप चलाया है और इससे ही संसार के लोगों की अक्कल भ्रष्ट कर दी है, जिसे तुम लोगों को, को पाप करना ही धर्म सूझता है। अगरचे कोई शख्स जानवरों के मारने से मना करे तो मरने वह मारने को तैयार हो जाते हो, और जो नेकी की बात बतावे उसको नहीं करते हैं कि जिसे भला होए और परमेश्वर भी खुश होए। सो ऐसे ऐसे काम करना तो जीव नहीं चाहता है और पाप की बातों के लिए जीव चाहता है, जिसकी वजह यह है कि इन बनियों ने अपने राक्षसी पाप से सबों की अक्कल खराब कर दी है, जिसे नेकी और बदी को नहीं समझते हैं, और इसी पाप की वजह से गरीब अमीर बेऔलाद रह जाते हैं। सो जो बेऔलाद रह जाते हैं वो राक्षस विद्या के पाप से बेऔलाद रह जाते हैं, क्योंकि मालिक ने तो सबों को औलाद दी है, क्योंकि सज्जग में कोई बेऔलाद नहीं रहता था और सबके औलाद होती थी। और अब जो बेऔलाद रह जाते हैं और उनके औलाद नहीं होती हैं।
page number 45 नहीं होती है, सो ये बनियों का राक्षसी पाप है कि जिस मर्द औरत के नाम का पाप कराते हैं और जिसके बच्चा नहीं होता है और किसी किसी को ऐसा भी सुझाते हैं कि भैरू के नाम का या देवी वगैरह, देवी के नाम का बकरा और भैंसा वगैरह चढ़ाओगे जब तुम्हारे बेटा होगा। सो जबकि उनके नाम का बकरा या भैंसा वगैरह मार देवे तो फिर उनके बेटा हो जाता है। सो जब बनिए उनके नाम का पाप करना छोड़ देते हैं जब बेटा हो जाता है, और जो पाप का करना नहीं छोड़े तो नहीं होता। अगर से हो जावे तब तो संसार के लोग ऐसा कहने को लग जाते हैं कि हमने देवी वगैरह के नाम का बकरा वगैरह चढ़ाया था, सो देवी वगैरह ने बेटा दिया है। और जो बकरा चढ़ाने से भी नहीं होवे तो ये कहने को लग जाते हैं कि परमेश्वर ने मेरी किस्मत में औलाद नहीं दी है, इसे नहीं होती है। सो ये संसार की भूल है, क्योंकि परमेश्वर ने सबको औलाद दी है, मगर बनियों के राक्षसी पाप से नहीं होती, और जिसके नाम का पाप नहीं कराते उसके औलाद हो जाती है। पर तो संसार के लोगों की अक्कल तो ऐसी फेर दी है कि जो समझाने से भी नहीं समझते हैं, क्योंकि पाप करने से तो औलाद मर जाती है। सो तुम पाप करते हो और पाप को ही धर्म समझते हो। सो भाई मेरे हो, देवतों के ऊपर तो बकरा चढ़ाने से नुकसान पहुंचता है, क्योंकि वो तो भक्त हुए हैं जिनके ऊपर तुम बकरा वगैरह चढ़ाते हो। सो उनके ऊपर तो पाप करना बुरा है, क्योंकि उनके नाम का धर्म पुण्य करना चाहिए, वो अच्छी बात है। और जिस तरह से रावण ने राक्षस विद्या के ग्रह चला चला के लगा दिए थे और देवतों के ऊपर हाड़ वगैरह गिरवा देता था, परंतु दुनिया को अपने राक्षसी पाप से ऐसा सुझा देता था कि देवताओं ने रोग वगैरह किया है, सो ऐसा बहाना करके रावण दुनिया के हाथ से हाड़ वगैरह गिरवाता था। सो रावण ने तो थोड़ा ही पाप चलाया था और इन बनियों ने तो इतना पाप कराना शुरू किया है कि जान के हाथों से देवतों के ऊपर जानवरों को मरवा देते हैं और हाड़ों को डाल देते हैं। सो हम तुम सब ही जानते हैं कि अपने हाथों से हम और तुम देवतों के ऊपर हाड़ और खून डाल देते हैं। सो इस इस तरह से पाप तो जाहिरा संसार के हाथों से करवाते हैं और गुप्ती पाप ये बनिए दरियाओं के ऊपर कराते हैं, और उसी गुप्ती पाप से दुनिया की बुद्धि भ्रष्ट हुई है कि जिससे लोग देवताओं के ऊपर जीव मार मार के हाथ डालते हैं और उसी पाप से देवताओं के बहाने से भूतों को नचाते हैं और सुझाते हैं देवता का, और उसी पाप से दुनिया में ये बिघन तरह तरह के चले हैं जिसकी गिनती भी नहीं हो सकती। जब तक संसार। साधनोपदास Kitab jagathitkarni छावनी अरुणपुरा शिवगंज मारवाड़ तीस सत्तर सत्ताईस, फोन नंबर जीरो उनतीस छिहत्तर सत्ताईस तीस चौबीस।